दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन की HomeScreen से इस क्लॉक को साइड में कैसे कर सकते हो, इस Time को साइड में कैसे कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप अपने फ़ोन की Lock Screen का Time साइड में करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और पहले आपको बताते हैं कि आप अपने Lock Screen का Time साइड में कैसे करोगे। तो अब दोस्तों आप अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे। सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी, home screen and lock screen, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में यहाँ पे कई सारी सेटिंग शो हो जाएंगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे। तो अभी दोस्तों आपको पूरा ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर देना है। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग दिखाई देगी क्लॉक स्टाइल, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दो सेटिंग दिखाई देंगी, वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल। तो आपके फ़ोन में यहाँ पे हॉरिजॉन्टल पे सिलेक्ट होगा, तो आपको वर्टिकल पे सिलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे फ़ोन की जो Lock Screen है उसका Time चेंज हुआ है कि नहीं। तो ये दोस्तों मैंने अपना फ़ोन लॉक कर दिया है। तो अब दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होगे मेरे जो Lock Screen की क्लॉक है साइड में हो गई है, ठीक है। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि आप अपने फ़ोन की HomeScreen का Time साइड में कैसे करोगे। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होगे ये जो क्लॉक है बिल्कुल बीच में आ रही है। अब मैं चाहता हूँ ये जो क्लॉक है साइड में हो जाए, तो सिंपली आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने फ़ोन की HomeScreen पे कुछ इस तरीके से टैप एंड होल्ड करोगे और यहाँ से दोस्तों ये जो माइनस का आइकन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करके इसको यहाँ से रिमूव कर दोगे। नीचे की साइड में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा विजिट, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो ऊपर की साइड में ही आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होगे ये जो क्लॉक स्टाइल है मेरे फ़ोन में सेट थी, ठीक है। अब मैं इसको साइड में करना चाहता हूँ तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करूँगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ डन पे क्लिक कर दूंगा। डन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये देखोगे ये जो क्लॉक स्टाइल है साइड में हो गई है। अगर Lock Screen की बात करें तो Lock Screen पे भी ये क्लॉक साइड में हो गई है। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके ज़रूर से पूछना। ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें।